नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं, भारी बारिश के कारण लोग जो है वो फंस चुके हैं। तो हिमाचल के लोगों को जो है अब सावधानी बरतने की ज़रूरत है, क्योंकि मानसून जो है हिमाचल में उतर चुका है। तो अब जो है हिमाचल प्रदेश में मानसून में काफ़ी नुकसान होता है जान माल का, तो ऐसे में लोगों को सावधानी बरतनी चाहिए। ज़रूरी काम पर ही मौसम ख़राब होने पर बाहर निकलना चाहिए और नदी नालों से जो है दूर रहना चाहिए। तो क्या न्यूज़ आई है, चलिए जानकारी आपको अभी इस वीडियो में देते हैं। तो देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कांगड़ा से। उफनती बनेर खड्ड में फंसे छः लोग, दो घंटे चला बचाव अभियान, दमकल अधिकारी की सूझबूझ से टला बड़ा हादसा। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले के ऊपरी क्षेत्रों में भारी बारिश के बाद बनेर खड्ड में अचानक जलस्तर बढ़ गया और छह लोग फंस गए। उफनती खड्ड के बीच फंसे छह लोगों में चीख पुकार मच गई। इसमें पांच लोग यूपी जबकि एक स्थानीय युवक था। सूचना मिलते ही दमकल विभाग ने बचाव अभियान चला शुरू किया और सभी छह लोगों को सुरक्षित खड्ड से बाहर निकाला। बचाव अभियान में शामिल दमकल अधिकारी अशोक राणा के साहस की हर ओर प्रशंसा हो रही है। जानकारी के अनुसार तड़के करीब सवा छः बजे बनेर खड्ड में करीब 150 लोग नहाने के लिए उतरे थे। दमकल विभाग का कार्यालय खड्ड के बिल्कुल समीप है। दमकल अधिकारी अशोक राणा ने बताया कि अचानक खड्ड का जलस्तर बढ़ने लगा। उनके कमरे से यह साफ दिख रहा था कि वह तुरंत भागकर खड्ड के समीप पहुंचे। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।